प्यारे साथियों नमस्कार। ये कक्षा 10 और 12 दोनों बच्चों के लिए सेम निबंध रहेगा। दोनों लोगों को याद करना है, पढ़ना है। भ्रष्टाचार आज चरम सीमा पर है। भ्रष्टाचार बहुत कायदे से फैल चुका है, इसलिए भ्रष्टाचार पर निबंध आना स्वाभाविक है। तो आपको बहुत ही ढंग से समझना है, कक्षा 10 में हो चाहे आप 12 में हो या चाहे किसी श्रेणी में हो, अगर निबंध लेखन आपके विषय है तो निबंध आपका ये महत्वपूर्ण है। फिलहाल कक्षा 10 और 12 के विद्यार्थियों के लिए है जिन्होंने हिंदी ले रखी है। चलिए, तो सबसे पहले भ्रष्टाचार में हम सम, प्रस्तावना लिखेंगे। भ्रष्टाचार के मतलब बहुत सारे शीर्षक आ सकते हैं, जैसे कि अनियंत्रित भ्रष्टाचार कारण और निवारण, या आपसे पूछ सकता है भारत में भ्रष्टाचार, या भ्रष्टाचार नियंत्रण में युवा वर्ग का योगदान, या भ्रष्टाचार उन्मूलन की समस्या और समाधान, या फिर आ, कह सकते हैं भ्रष्टाचार क्यों हो रहा है। तो इस प्रकार निबंध शीर्षक में आ सकता है। कुल मिला के आपके शीर्षक में भ्रष्टाचार लिखा होगा, आपको यही लिख देना है, ठीक है। अब देखो, स्टार्ट करो तो पहले नंबर पे आपको परिचय या प्रस्तावना देना होता है। प्रस्तावना का मतलब परिचय होता है, यानी भ्रष्टाचार शब्द में क्या अर्थ है, भ्रष्टाचार शब्द कैसे बना और क्यों इसको भ्रष्टाचार कहा गया और इसकी परिभाषा क्या, इसके मायने क्या है, यह परिचय में दिया जाता है। तो आप स्टार्ट करेंगे लिखना कि भ्रष्टाचार शब्द दो शब्दों के मिलन से, योग से बना है। पहला है भ्रष्ट और दूसरा है आचार। इन दो शब्दों को जोड़कर बना है। तो भ्रष्ट का अर्थ वो होता है कि भ्रष्ट का अर्थ क्या है? भ्रष्ट का अर्थ है जो अपने पथ से विचलित हो, अपने कर्तव्यों का निर्वहन ठीक प्रकार से ना कर रहा हो, उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे भ्रष्ट। तो अपने स्थान से विचलित या गिरा हुआ भ्रष्ट कहलाता है। और आचार का मतलब होता है आचरण या व्यवहार। इस प्रकार किसी व्यक्ति के द्वारा अपनी गरिमा से गिरकर किया गया कार्य भ्रष्टाचार कहलाता है। भ्रष्टाचार के विविध रूप हमें देखने को मिलते हैं। अब देखो आता है मेन भ्रष्टाचार क्या है, कैसे क्या किया जा सकता है। आगे विवरण आप दे देंगे तो अगली हेडिंग आपको लिखना है भ्रष्टाचार के प्रकार, भ्रष्टाचार के कारण, भ्रष्टाचार के निवारण। तीन बिंदु आपको ध्यान में रखने हैं। परिचय यानी प्रस्तावना तो हर जगह पड़ता है।
फिर परिचय परिचय या प्रस्तावना में ही आप बता देंगे कि भ्रष्टाचार क्या है और इसकी परिभाषा क्या है, इसके अर्थ क्या है, मायने क्या है। इसके बाद आप लिखेंगे तो अगली हेडिंग आपके लिए होगी भ्रष्टाचार के प्रकार या भ्रष्टाचार के विविध रूप। दूसरी हेडिंग होगी भ्रष्टाचार के कारण और तीसरी होगी निवारण और अंतिम हेडिंग आपकी उपसंहार होती है। तो इसी के मध्य में चर्चा हम करेंगे। आइए देखते हैं कि भ्रष्टाचार के विविध रूप क्या-क्या हैं। वर्तमान में भ्रष्टाचार की जड़ें इतनी गहरी हैं और इतनी व्यापक रूप से फैल चुकी हैं कि इसके विविध रूप हमको समाज में देखने को मिल जाते हैं। ठीक, इसके विविध रूप समाज में देखने को मिल जाते हैं। अब निबंध आपको रट्टा नहीं मारना है कि जो सेम टू सेम किताब में लिखा हो वही रट्टा मारो, एक एक लाइन याद करो और जाके लिख दो। ये स्वरचनात्मक कौशल को बढ़ावा देते हैं, यानी आपकी क्रिएटिविटी कितनी अच्छी है, आप कितना अच्छा हिंदी पर लिख लेते हैं, ये समझने के लिए लेखक या एग्जामिनर आपको निबंध देता है। तो निबंध आपको अपने आप से लिखना है। क्या आप जानते नहीं हैं कि इस, इस समाज में क्या नहीं भ्रष्टाचार के कितने रूप चल रहे हैं। आजकल भ्रष्टाचार, कोरोना है ना, बेरोजगारी, इन चीज़ों पे आपसे अगर पूछ लिया जाए तो आप बहुत कुछ लिख देंगे। तो आपको रट्टा नहीं मारना, समझना है, वही समझाने के लिए हम आए हैं। तो और कक्षा दस के विद्यार्थियों को हम बता दें कि संस्कृत की क्लासेस आपकी स्टार्ट हो चुकी, कक्षा दस की संस्कृत, और कक्षा बारह की तो समाप्त ही हो चुकी। फिलहाल जो भी व्याकरण बची है अब शाम छः बजे हर रोज़ कक्षा बारह वाले देख सकते हैं संस्कृत व्याकरण, और कक्षा दस वाले हर रोज़ शाम पाँच बजे देख सकते हैं। ठीक है, सबकी अलग-अलग व्याकरण होगी। और कक्षा बारह वाले वो चाहे हिंदी के विद्यार्थी क्यों न हो, छः बजे ज़रूर चेक करें। आज हमने एक शेड्यूल जारी किया है, एक पोस्ट डाली है इमेज के रूप में, जिस पे लिखा है कि क्या कितने बजे चलेगा। तो वो क-, किसी भी कक्षा का विद्यार्थी, सॉरी कक्षा नौ से लगा करके बारह तक, वो ये ज़रूर देखे कि हम उस समय चला क्या रहे हैं। अगर आपके मन का टॉपिक है, आपके काम का है, तो आप उसको अवश्य देखें। ये ना समझें कि ये क्लास संस्कृत की है तो मेरे काम की नहीं, नहीं, बिल्कुल संस्कृत की क्लास कक्षा बारह के हिंदी के भी काम आ सकती है और संस्कृत के भी। इसलिए सभी विद्यार्थी एक बार ज़रूर देख लिया करें कि क्या मेरे काम का टॉपिक चल रहा है, तो उस टाइम पर मैं चला सकता हूँ आपके काम का भी टॉपिक। इसलिए आप उसको एक अवश्य एक बार चेक करें कि आखिर क्या चल रहा है, कौन सा टॉपिक स्टार्ट है। चलिए, तो अब वर्तमान में भ्रष्टाचार के रूप बहुत मजबूत हो चुके हैं और बहुत प्रकार के हो चुके हैं। ठीक, भ्रष्टाचार बहुत प्रकार का है।
तो अब भ्रष्टाचार की जड़ें जो हैं बहुत गहरी हैं। गहरी कैसे हैं? बहुत फैली हुई। कोई एक व्यक्ति तो भ्रष्ट है नहीं, पूरा का पूरा सिस्टम भ्रष्ट है। तो सबसे पहला प्रकार आता है रिश्वत का। ये रिश्वत क्या है? घूसखोरी। रिश्वत जानते हो आप? रिश्वत, घूसखोरी मतलब यह है सुविधा शुल्क। इसका नाम सब अब आप लिखेंगे। देखो हमने पॉइंट लिखे हैं और इन पॉइंट को समझ के आपको विस्तृत वर्णन करना है। हमने लिखा सुविधा शुल्क। अब आप क्या लिखेंगे कि इसे सभ्य समाज में सुविधा शुल्क कहा जाता है। किसी कार्य को कराने के लिए शीघ्रता के कारण, अब क्यों, अब इसमें आप लिखेंगे किसी कार्य को शीघ्रता से कराने के लिए यह सुविधा शुल्क दी जाती है। अगला पॉइंट है परेशानी न हो। सुविधा शुल्क क्यों दी जाती है, घूस क्यों जा-, दी जाती है? परेशानी झेलनी ना पड़े और काम सरलता से हो जाए, नियम विरुद्ध कार्य कराने हैं। घूस और क्यों दी जाती है? घूस जब हम कोई गलत काम कर रहे होते हैं तभी दी जाती है। जैसे कि मान लो आपका लाइसेंस नहीं है, डीएल यानी ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है, आपकी गाड़ी का चालान हो रहा, आपने 100 200 400 दे के आ, वो चालान कटने नहीं दिया, तो ये क्या है? ये भ्रष्टाचार है। ये क्या है? घूसखोरी है। तो आपको, आपने भी नियम के विरुद्ध काम किया है इसलिए घूस दी है। तो नियम के विरुद्ध काम जब तक ये हिंदुस्तान की जनता करती रहेगी तब तक ये रिश्वत और घूसखोरी बंद नहीं होगी। हर आदमी अगर अपने आप से सभ्य और संस्कारवान और सुनिश्चित नियमों के आधार पर चलना प्रारंभ कर दे तो रिश्वत ऐसे ही खत्म हो जाएगी। तो इसे सभ्य समाज में क्या कहते हैं? किसी कार्य को करने के लिए किसी व्यक्ति के द्वारा दिया गया उपहार कह दो या सुविधा शुल्क कह दो, है ना, सुविधा के लिए नकद धनराशि कह दो, तो उसे क्या कहते हैं? रिश्वत कहते हैं। और इसको साधारण भाषा में लोग घूस कहते हैं और सभ्य समाज में इसको क्या कहते हैं? सुविधा शुल्क, है ना। तो अपने कार्य को समय से और बिना किसी परेशानी के कराने के लिए अथवा नियमों के उल्लंघन करके कार्य कराने के लिए ये घूस दी जाती है। तो आप, आप समझ गए रिश्वत क्या है। चलो अगली, अगली हेडिंग आपको डालनी है भाई भतीजावाद। भ्रष्टाचार का रूप एक हमको भाई भतीजावाद के रूप में भी देखने को मिलता है। आज जो भी सरकारी नौकरी निकलती है, लगभग जो भी सरकारी नौकरी निकलती, लगभग जहां जहां इंटरव्यू हो रहा है लगभग भाई भतीजावाद चल रहा है, क्योंकि नेताओं के, राजनेताओं के और उच्च पदाधिकारियों के जो भी भाई, बेटे, रिश्तेदार, उन सभी का ही सिलेक्शन हो जाता है, उन सभी की का ही भर्तियों में महत्व रहता है, उन सभी को प्राथमिकता भर्तियों में मिलती है और वे उच्च पदों पर भी आसीन हो जाते हैं। इसे हम कहते हैं भाई भतीजावाद, यानी कि सगे संबंधी सुविधाएं पाएं, ये भाई भतीजावाद होता। सगे संबंधी लाभान्वित हों, ये भाई भतीजावाद है। किसी सुविधा से, किसी सरकारी नौकरी से भाई और भतीजे हर समय लाभान्वित होते रहें, यही भाई भतीजावाद हमारे भ्रष्ट संसार, हमारे भ्रष्ट सिस्टम में फैला हुआ है। अगला प्रकार हमको मिलता है भ्रष्टाचार का कमीशन। आज देखो, विद्यालय जाओ, आपके एडमिशन पे कमीशन, पुस्तकें खरीदो पढ़ने के लिए, उन पुस्तकों पर विद्यालय को कमीशन, सड़कें बनती है कमीशन से बनती है, बिल्डिंगें बनती हैं कमीशन से बनती हैं, बिना कमीशन से कोई काम नहीं होता है। और तो और अगर किसान ऋण लेने जाता है तो वहां पर भी कमीशन चल जाता है, किसान क्रेडिट कार्ड बनवाता है वहां पर भी परसेंटेज चलता है। तो ये क्या है? ये कमीशन है। कमीशन क्या है? सुविधा प्रदाता द्वारा प्रतिशत, कुछ प्रतिशत लेना। कितना? कुछ प्रतिशत ले लेना। जो सुविधा प्रदाता है वो आपके लाभ में से कुछ प्रतिशत स्वयं भी ले ले तो उसे हम क्या कहते हैं? कमीशन कहते हैं। सरकारी, अर्ध सरकारी ठेकों के कार्यों में आज कमीशन बाजी धड़ल्ले से हो रही है, है ना। अब जैसे किसी वस्तु है, कोई सेवा के सौदों में किसी सक्षम व्यक्ति द्वारा सौदे के बदले में विक्रेता अथवा सुविधा प्रदाता से कुछ कुल मूल्य के सौ मूल्य का एक निश्चित प्रतिशत तय हो जाता है कि आप मुझे दो प्रतिशत देना, मैं वो फ्लैट खरीदवा दूंगा। आज आप मुझे पाँच प्रतिशत देना, मैं वो ज़मीन खरीदवा दूंगा। तो ये क्या होती है? ये कमीशन बाजी होती है। ठीक, तो कमीशन बाजी भी समझ गए आप। अगली हेडिंग डालेंगे यौन शोषण। यौन शोषण क्या होता है? यौन शोषण भ्रष्टाचार का एक नवीन रूप है। क्या है? यौन शोषण भ्रष्टाचार का एक नवीन रूप है। यह भ्रष्टाचार का नवीन रूप है और इसमें प्रभावशाली व्यक्ति, जो मजबूत, जो पावरफुल व्यक्ति होता है, तो किसी अक्षम व्यक्ति को लाभ पहुंचाने के लिए गैर लिंगी के साथ, मतलब अगर वो पुरुष है तो स्त्री के साथ या स्त्री है तो पुरुष के साथ, मजबूरी, उसके मजबूरी का फायदा उठा करके, ठीक है, उसका यौन शोषण करता है, यही यौन शोषण है। ठीक, भ्रष्टाचार के कारण क्या हैं? अब आप कारण देखिए। महंगी शिक्षा पहला कारण, नंबर वन कारण। अब आप देखो, आप लाखों खर्च कर रहे हैं, टाइम व्यतीत कर रहे हैं, अपनी पढ़ाई पे लाखों रुपए खर्च कर रहे हैं, दस दस लाख रुपए दे करके, बीस बीस सत्तर सत्तर लाख रुपए दे करके आप डिग्रियां खरीद रहे हैं, तो यार भ्रष्टाचार तो आप करेंगे ही करेंगे, है ना, भ्रष्टाचार करेंगे। शिक्षा का व्यवसायीकरण हो गया है, शिक्षा एक बिजनेस बन चुकी है, और जब तक शिक्षा बिजनेस बनी रहेगी तब तक भ्रष्टाचार की जड़ें खत्म नहीं होंगी। युवा अधिक खर्च करके उच्च पदों पर पहुंचकर भ्रष्टाचार करता है, क्यों नहीं करेगा? वो पचास लाख खर्च करके जाता है, डॉक्टर बनता है, सत्तर लाख डोनेशन देकर के वो एमबीबीएस करता है, फिर वो जाकर के बनता है एमबीबीएस।
अब भैया वो दवाएं ब्लैक तो करेगा ही करेगा, तो भ्रष्टाचार हो गया ना। क्यों? क्योंकि उसने सत्तर लाख, साठ लाख, पचास लाख जो भी खर्च किए वो खर्च किए हैं उसने। अब अगर उसकी शिक्षा महंगी नहीं होती तो वो अपने साठ लाख निकालने की कोशिश नहीं करता, और जब साठ लाख निकालने की कोशिश नहीं करता तो भ्रष्टाचार नहीं होता। वो दवाएं मरीजों में वितरित करता, वो क्यों बेचकर अपना पेट भरता है? तो ये महंगी शिक्षा के कारण है, इसी महंगी शिक्षा के कारण ही एक भ्रष्टाचार हो रहा है। एक आदमी लाखों रुपए खर्च करके इंजीनियर बनता है, फिर सड़कों में कमीशन तो खाएगा खाएगा। एक व्यक्ति लाखों रुपए घूस दे करके किसी विभाग में इंजीनियर बन जाता है, बिजली विभाग को ही ले लो, तो वहां पैसा तो लेगा लेगा, क्योंकि उसने घूस दिए हैं, कितने पचास लाख रुपए दे करके वो इंजीनियर हुआ है। तो ये भ्रष्टाचार के, मैं किसी को किसी पर आक्षेप नहीं लगा रहा हूं, परंतु ये भ्रष्टाचार के कारण है, इसलिए थोड़ा चर्चा करने की बात है यहाँ पे। बाकी किसी व्यक्ति विशेष पर मेरा, मेरी उंगली नहीं उठ रही है। तो महंगी शिक्षा ये कारण है एक भ्रष्टाचार का। दूसरा है लाचार न्याय व्यवस्था। एक तो हिंदुस्तान की न्याय व्यवस्था बहुत कड़क, बहुत लचीली है, लाचार है। तो इसी लाचार न्याय व्यवस्था का भी बहुत बड़ा योगदान है भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने में। जो अमीर लोग होते हैं वो कायदे से घोटाले करते हैं। अब घोटाला करने वाला कोई गरीब तो होगा नहीं, तो वो घोटाले करेंगे, अरबों रुपयों के घोटाले करेंगे। अब भैया एक अरब का घोटाला हमने किया तो दस बीस लाख खर्च करने में क्या जाता है, दस बीस प्रतिशत ही हुआ। तो इस प्रकार वे इस कानून व्यवस्था से साफ बच जाते हैं। हर सिस्टम में भ्रष्टाचार फैला हुआ, तो वो कानून से चुपचाप बच के निकल जाते हैं, अपने पैसों के, अपने धन के, अपने बल के बूते, अपने पावर का इस्तेमाल करके वे बुरे से बुरे काम करने के बाद भी वो साफ बचकर इस न्याय व्यवस्था से निकल जाते हैं। तो जिस युवा वर्ग इस बात के लिए प्रेरित होता है कि यदि व्यक्ति के पास पर्याप्त धन बल है तो उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अब आदमी के मन में, दिमाग में ये बैठेगा, अरे यार पैसा हो बस, क्या है वो अदालत क्या है, वकील क्या है, सब बिकाऊ हैं, सबको खरीद लेंगे। तो ये कहीं ना कहीं ये हर एक व्यक्ति के मन में आकर के बैठ जाता है कि यार ये वो आदमी पाँच करोड़ का घोटाला करके और एक करोड़ दे दिया था, बच के निकल गया था, कुछ नहीं बिगाड़ पाई पुलिस उसका, कुछ नहीं बिगाड़ पाया कानून उसका। तो ये बातें भी भ्रष्टाचार को बढ़ावा देती हैं। ये लाचार न्याय व्यवस्था भी कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार का एक बहुत बड़ा उदाहरण और बहुत बड़ा कारण है। अगली हेडिंग आप डाल देंगे। तीसरा कारण है जन जागरण का अभाव। लोगों में जागरूकता नहीं है।
लोगों में जागरूकता नहीं। हमारे देश की बहुत सारी जो बहुसंख्यक जनता है, अपने अधिकारों से अनभिज्ञ, उसे पता ही नहीं है कि मेरे अधिकार क्या हैं। तो इस जिसका लाभ उठा करके प्रभावशाली लोग उसका शोषण करते हैं और जनता चुपचाप भ्रष्टाचार की चक्की में पिसती चली जाती है, भ्रष्टाचार की चक्की में पिसती चली जाती है और पिसती रहती है। तो ये ये जन जागरण का अभाव है। जन जन मतलब लोगों में, नागरिकों में जागरण कम है, ये भी एक कारण हो जाता है भ्रष्टाचार का। चारित्रिक पतन एवं जीवन मूल्यों का ह्रास। अब आप देखिए, पहले का व्यक्ति जो था वो धर्म को मानता था, धर्म की राह पर चलकर ही सारे काम करता था। अगर वो घूस भी लेता था तो उस मायने तक लेता था जहां तक धर्म कहता हो। लेकिन आज क्या है, आज जीवन मूल्यों का ह्रास हुआ है, जीवन मूल्यों में कमी आई है, चारित्रिक पतन हो रहा, हम हम उत्तम चरित्र वाले नहीं हैं। धन के आगे सब कुछ बेकार कर दिया, धन के आगे सब कुछ बेकार है, खराब है, हटाओ, धन हो बस। तो जीवन मूल्यों के इसी ह्रास ने व्यक्ति के इस व्यक्ति का चारित्रिक पतन इतना कर दिया, चरित्र को इतना गिरा दिया कि उससे अन्य लोगों के हितों की कोई आशा नहीं की जा सकती और ना तो उसको दूसरों की चिंता है। ऐसे मूल्यहीन दुष्चरित्र व्यक्ति भ्रष्टाचार को बढ़ावा देते हैं। तो इसलिए चारित्रिक वातावरण को मजबूत करना चाहिए और जीवन मूल्यों को बचा के रखना चाहिए ताकि भ्रष्टाचार की जड़ें थोड़ा सा कमजोर हों और भ्रष्टाचार का वो भयावह पेड़ धराशायी हो जाए। लेकिन चारित्रिक पतन और जीवन के मूल्यों का ह्रास बचाना होगा, तभी भ्रष्टाचार। भ्रष्टाचार का निवारण कैसे हो सकता है? आप देखिए, जन आंदोलन। पहला काम करिए जन आंदोलन। जन आंदोलन मतलब भ्रष्टाचार को रोकने का सबसे मुख्य और महत्वपूर्ण उपाय जन आंदोलन है। जन आंदोलन के द्वारा लोगों को अनेक अधिकारों का ज्ञान फैलाकर इस पर अंकुश लगाया जा सकता। लोग आंदोलन करें, जनता आंदोलन करे इस भ्रष्टाचार के खिलाफ, तो जन आंदोलन के द्वारा भ्रष्टाचार थोड़ा सा हिल सकता है। कठोर कानून बनाए जाएं, इस भ्रष्टाचार के लड़ने के लिए कठोर से कठोर कानून बनाए जाएं और लोगों को पता हो कि भ्रष्टाचार करने वाला कोई भी व्यक्ति सजा से बच नहीं सकता है, तो हर एक व्यक्ति अनुचित कार्य करने से पहले थोड़ा सा एक बार जरूर सोचेगा। इसलिए कानून के हाथ भी लंबे और कठोर करने चाहिए। निःशुल्क उच्च शिक्षा दी जाए। जो आदमी सत्तर लाख पचास लाख खर्च करके जाता है तो वो सौ लाख कमाने की कोशिश करता है। तो ये ये निःशुल्क शिक्षा का कारण है, ठीक है, ये निःशुल्क शिक्षा के कारण ही भ्रष्टाचार बढ़ता है। तो सॉरी, निःशुल्क शिक्षा के कारण नहीं, मतलब जो शुल्क बहुत ही महंगी शिक्षा होती है उसके कारण भ्रष्टाचार बढ़ता है, और निःशुल्क शिक्षा के कारण भ्रष्टाचार कम होगा, क्योंकि निःशुल्क शिक्षा तो फ्री की शिक्षा होगी, और जब आदमी फ्री पढ़ के जाएगा और पदों पे आसीन होगा तो कहेगा क्या यार मुझे वेतन मिल ही रहा है, मैं मैं खा पी रह रहा हूँ। और वो जब कुछ लोग तो कर्जा लेकर के भी घूस देते हैं, कर्जा लेकर घूस देते हैं, घूस देते हैं, फिर आकर के कमाएंगे नहीं भैया तो वो कर्जा कहाँ से अदा करेंगे, है ना। तो निःशुल्क उच्च शिक्षा अगर हो, कर्जा लेते हैं, पढ़ाई पढ़ाई करते हैं, ऋण पे पढ़ाई करते हैं, ब्याज देते हैं, और फिर उनके घर में खाने को भी नहीं बचता है, तो वो तुरंत जैसे ही नौकरी पाते हैं तो भ्रष्टाचार करते हैं। इसलिए निःशुल्क उच्च शिक्षा होनी चाहिए कि भैया निःशुल्क उच्च शिक्षा हो जाए, जिसके कारण जो है थोड़ा सा भ्रष्टाचार में आए। पारदर्शिता, पारदर्शिता होनी चाहिए प्रत्येक कार्य में। इस देश के, भारत देश के हर एक कार्यालय में पारदर्शिता होनी चाहिए और हर एक कार्य में पारदर्शिता होनी चाहिए। भ्रष्टाचार को तभी रोका जा सकता है, क्योंकि गोपनीयता के नाम पर ही भ्रष्टाचार होता है। हर एक चीज गोपनीय रखो, सीक्रेट रखो, तभी भ्रष्टाचार होता है। कार्यस्थल पर व्यक्ति की सुरक्षा व संरक्षण, कार्यस्थल पर व्यक्ति की सुरक्षा व संरक्षण। अब कार्यस्थल पर प्रत्येक व्यक्ति को अपने अधिकार और कर्तव्यों का निर्वाह करते हुए कार्य करने के लिए ये आवश्यक है कि उसको भैया सुरक्षा मिले और उसको संरक्षण प्राप्त हो, जिससे व्यक्ति निडर होकर अपना कार्य पूर्ण ईमानदारी के साथ कर सके। अच्छा, कुछ लोग तो दबाव में आकर के गलत तरीके से काम करते हैं, दबाव में आकर के वो ईमानदारी उनको लोग, बेईमान लोग ईमानदारी करने ही नहीं देते हैं, वो करना तो चाहते हैं। तो इसका कारण यही है कि कार्यस्थल पर व्यक्ति की सुरक्षा हो और संरक्षण हो तो ईमानदार व्यक्ति ईमानदारी के साथ काम करेगा। अब सैकड़ों में एक ईमानदार है तो बेचारा उसको इन निन्यानवे बेईमानों ने उसको भी बेईमान बना के रख दिया। तो यदि कार्यकारी व्यक्ति को पूर्ण सुरक्षा मिलती है, संरक्षण मिलता है, धन बल और बाहुबल का भय दिखाकर कोई भी व्यक्ति उसको उसको अनुचित कार्य कराने के लिए विवश करता है, ठीक है, तो उसके पास क्या है, बल है, यानी कि संरक्षण उसको प्रदान है। तो वो कोई भी मजबूत आदमी जो बलवाल बलवान आदमी है तो उसको दबा करके उसके दबाव में उसको कार्य करना नहीं पड़ेगा। महिला कर्मियों के लिए भी सुरक्षा प्रदान करनी चाहिए, कानून बनाया जाना चाहिए जिनका यौन शोषण रोका जाना चाहिए। इस कानून को और अधिक व्यापक रूप से प्रभावी, ये कानून तो बना है लेकिन ये प्रभावी नहीं, ये व्यापक रूप से प्रभावी नहीं है। अब नैतिक मूल्यों की स्थापना भी होनी चाहिए। नैतिक मूल्यों की स्थापना जब तक नहीं होगी तब तक इस समाज में भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाना बड़ा कठिन है। और ये नैतिकता समाज से ही, परिवार से ही उत्पन्न हो सकती है। इसके लिए समाज सुधारकों और धर्म प्रचारकों के साथ साथ शिक्षक वर्ग को भी आगे आना चाहिए। और अंत में उपसंहार लिख देंगे कि इस प्रकार हम देखते हैं, उपसंहार में क्या लिखेंगे, इस प्रकार हम देखते हैं कि हमारे देश में भ्रष्टाचार की जड़ें बहुत गहरी हैं। अच्छा, भ्रष्टाचार की जड़ें इतनी गहरी हैं कि एक बार की बात है, एक चौधरी के पेड़ पर चढ़ा हुआ एक लड़का आम तोड़ रहा था झोले में। अब वो आम तोड़ रहा था झोले में, तो उधर से चौधरी के गांव का एक लड़का निकला, बोला अभी जाकर के मैं, एक आदमी निकला, बोला अभी जाकर के मैं तेरे बाप से कहता हूं कि तू आम तोड़ रहा चौधरी के आम के पेड़ में। लड़का हंसने लगा, बोला बे तू तो चोरी कर रहा है यार, तू हंस रहा है। तो लड़के ने कहा आप किस कौन से बाप से कहने की बात कर रहे हैं, ऊपर निगाह उठा करके देखिए, ऊपर मेरा बाप चढ़ा आम तोड़ रहा है और मैं झोले में तोड़ रहा हूं, वो बोरे में तोड़ रहा है। तो ये भ्रष्टाचार की जड़ें हैं, भ्रष्टाचार की जड़ें हैं, वो इतनी व्यापक हैं कि हम अगर एक व्यक्ति अगर सौ रुपये रिश्वत ले रहा है तो उससे बड़ा व्यक्ति उससे हजार गुना ज़्यादा रिश्वत ले रहा। तो ये भ्रष्टाचार कभी समाप्त नहीं होता है, ठीक है, और समाप्त हो सकता, मैंने आपको कारण निवारण सब कुछ बताए हैं। तो उपसंहार में यही लिखेंगे कि विभिन्न प्रकार हमें देखने को मिलते हैं और इसे दूर करने के विभिन्न उपाय भी उपाय भी हैं। जन आंदोलन चलाया जाए, कठोर कानून बनाए जाएं, पारदर्शिता लाई जाए, नैतिक मूल्यों की स्थापना की जाए और इन सभी के द्वारा ही हम भ्रष्टाचार को रोक सकते हैं, ठीक है। अब उपसंहार में यही लिखना है, ठीक है आपको। भ्रष्टाचार के क्षेत्र में न्यायिक तराजू पर राजा और रंक एक ही पल्ले में रख दिए जाएं और दोनों को समान तोला जाए। भ्रष्टाचार पर कठोर कदम उठाए जाएं और भ्रष्टाचार के विरुद्ध जन जागरण हो, तभी हम भ्रष्टाचार को समाप्त कर सकते हैं, है ना। तो घूसखोरी के, भ्रष्टाचार के बहुत सारे हमको उदाहरण देखने को मिल जाते हैं, तो इस पे लिखना आपको कठिन है। मैंने इसीलिए पॉइंट्स लिखे हैं, इन पॉइंट्स को आपको याद कर लेना है और लिख देना है, कुछ भी कठिन नहीं है, ठीक है। बाकी पुस्तक में जैसा लिखा हुआ है मैं वो आपको व्हाट्स अभी टेलीग्राम पे भेज दूंगा और आप सभी लोग उसको पढ़ लेना, ठीक है। उसकी पीडीएफ बना के मैं भेज रहा हूँ जो मेरी पुस्तक में है, आप उसको पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं होगी। ओके, चलो आज जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बच्चों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा और ऐसे ही निबंध आते रहेंगे कक्षा दस के लिए, और लगभग पाँच या छः निबंध मैं दूंगा कक्षा दस के लिए, उन्हीं में से आपके एग्जाम में आ जाएगा। और इसके बाद कक्षा बारह के लिए मैं स्टार्ट करूंगा और कक्षा दस का आगे जो भी, जो भी रहेंगे पाठ कक्षा दस के लिए मैं वो लेकर के आऊँगा। जो भी पाठ क्या खंड काव्य बचे होंगे या आपके निबंधों के बाद खंड काव्य ही होंगे, है ना।
हाँ, निबंधों के बाद खंड काव्य ही होंगे कक्षा दस के लिए, और बारह के लिए तो काव्य चल ही रहा है। चलिए ठीक है, तो सभी लोग एक बार शेयर और एक बार लाइक जरूर कर देना, है ना। चलो भाई, बहुत बहुत धन्यवाद।